Hello viewers, this is Dr Wahid Baig from Jaipur, India. आइए आज बात करते हैं एक हर्बल ड्रग के बारे में, एक नबाती दवा के बारे में, एक मुफरद दवा के बारे में, barg Gauzaban यानी गाउजुबा के पत्ते। गाउजुबा का पौधा खुरदुरा और रुएदार होता है। इसके पत्तों पर जो रुआ होता है वो कांटेदार, काफ़ी बारीक बारीक से कांटे होते हैं, वो हाथ लगाने से हाथ में चुभते भी हैं और किसी हद तक वो गाय की जुबान के ऊपर जो रुआ होता है, जो खुरदरापन होता है, उस तरह के दिखते हैं, इसीलिए इसको barg Gauzaban कहते हैं, यानी गाय की जुबान के जैसे पत्ते। barg Gauzaban का मिजाज गर्म व तर अव्वल दर्जे में होता है और मिकदार खुराक तीन से छः ग्राम ली जाती है। आमतौर से तीन ग्राम काफ़ी होती है, कभी कभी पाँच ग्राम भी लेते हैं, कभी कभी छः ग्राम भी लेते हैं। barg Gauzaban को तन्हा सिंगल तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है और मुरक्कबात के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है, दूसरी दवाओं के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है। barg Gauzaban मुफर्रह आज़ा रईसा यानी वाइटल ऑर्गन्स को ताकत देता है, तफरीह देता है और Khansi zukam के लिए बहुत अच्छी दवा है ये, बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन है यूनानी फार्माकोलॉजी की Khansi zukam के लिए। और जो जिस्म के अंदर जो खुश्की हो जाती है, ख़ास तौर से फेफड़ों के अंदर या रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जो खुश्की हो जाती है, उसको दूर करने के लिए एक लाजवाब और बेहतरीन मेडिसिन है ये। सफरावी खुश्की को भी दूर करती है। barg Gauzaban के बारे में हम थोड़ी सी और बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आइए देखते हैं barg Gauzaban.
ये आप देख रहे हैं barg Gauzaban। barg Gauzaban बढ़िया क्वालिटी के। ये barg Gauzaban हमने बहुत मेहनत से साफ़ करके अलग अलग छांट करके हासिल किए हैं। एक तजर्बे की बात शेयर करूं तो इस तरह से है कि ये barg Gauzaban हम जब भी कोई दवा इंटरनल यूज़ के लिए खुर्दनी तौर पे खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तब हम ये वाले बर्ग डालते हैं। जब हम कोई दवा खाने के लिए बनाते हैं, वो किसी भी शक्ल में हो, तो हम ये बिल्कुल बड़े साफ़ वाले अच्छे वाले पत्ते लेते हैं जिसमें किसी तरह की कोई डस्ट मिट्टी नहीं होती है, वो खाने की दवा में हम डालते हैं। देख सकते हैं barg Gauzaban का ओरिजिनल कलर इनफैक्ट यही होता है। और अगर हमें किसी दवा में barg Gauzaban डालने हैं और उसका जोशांदा बनाना है, डिकॉक्शन बनाना है, तो हम इस तरह के जो टूटे हुए पत्ते हैं, जो छोटे छोटे पीसेस में बट गए हैं, हालांकि ये barg Gauzaban ही हैं और अच्छी क्वालिटी के हैं, लेकिन चूँकि टूट गए हैं, ये barg Gauzaban बहुत ही नाजुक पत्ता होता है, बहुत आसानी से टूट जाता है। तो जोशांदे में तो हमें वैसे भी तोड़ करके ही इस्तेमाल करना होता है, इसलिए हम इस तरह के जो पीसेस होते हैं barg Gauzaban के, ये हम जोशांदे के लिए इस्तेमाल करते हैं।
किसी भी शरबत के लिए। और एक तीसरा हिस्सा ये होता है जिसको कि हम इन पत्तों में से छांट करके अलग कर देते हैं। ये कचरा कहेंगे हम इसको। हालांकि ये Gauzaban के पौधे के ही हिस्से हैं, जड़ है, तना है, ब्रांचेस हैं, लेकिन ये काम के नहीं हैं, ये बेकार हैं, इनको दवा इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए, इनको फेंक देना ही होता है। हालांकि इनको छांटने के बाद, अलग करने के बाद barg Gauzaban का वज़न बहुत कम हो जाता है, आ, लेकिन ये तो करना ही होता है just for the sake of quality. तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि barg Gauzaban को हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। एक हिस्सा ये जिसको हम फेंक देते हैं, दूसरा हिस्सा ये जिसका हम डिकॉक्शन बनाते हैं, जोशांदा बनाते हैं, तीसरा हिस्सा ये जो कि हम अंदरूनी तौर पे खाने के लिए जब दवा बनाते हैं तो इस्तेमाल करते हैं, उसमें हम डालते हैं पीस करके। और आप देख सकते हैं barg Gauzaban का ओरिजिनल कलर। और ये बात भी ख़ास ख्याल रखने की है कि जब हम इस तरह के हिस्से को छांट करके फेंक देते हैं ख़राब, चाहे इसमें ग्रीनरी है, ग्रीनिश है, ये हरा है, लेकिन जो ये इस तरह के पीसेस इसमें होते हैं जो कि बिल्कुल पीले हैं, ये भी इस्तेमाल नहीं करने चाहिए, वरना वज़न जो है, जो रेशो है मेडिसिन का, वो ख़राब हो जाता है और रिज़ल्ट तब नहीं मिल पाते उतने अच्छे। इसलिए इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाए कि ये चाहे बारीक बारीक हैं, लेकिन ये येलो अगर हैं तो ये या तो किसी दूसरे पौधे की पार्ट्स हैं या फिर यही पार्ट्स है और ख़राब है बिल्कुल, इसलिए इसको भी अलग करना चाहिए, वरना जैसा कि मैंने बताया कि जो रेशो है, जो वज़न है दवा का, वो प्रॉपर नहीं रहेगा तो रिज़ल्ट भी प्रॉपर नहीं मिलेगा। इसीलिए इस तरह की चीज़ों को हमें फेंक देना चाहिए, हटा देना चाहिए।
तो डियर यूनानी फिजिशियन, अभी आपने देखा barg Gauzaban, इसके अंदर कौन से अज्जा हम इस्तेमाल करते हैं और कौन से नहीं इस्तेमाल करते हैं, इसकी सफाई किस तरह से होती है और इसकी क्वालिटी कैसी होती है, क्या होता है, इसके बारे में हमने जाना डिटेल में। इसको अगर मुफरद तौर पे सिंगल ड्रग के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है तो तीन से पाँच ग्राम जोशांदे के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। Khansi zukam नज़ला, चाहे गर्म नज़ला हो या सर्द नज़ला हो, सब में काम करती है, क्योंकि इसका मोड ऑफ एक्शन कुछ इस तरह का है कि ये हर तरह के नज़ले पे काम करती है। हर तरह, तकरीबन हर तरह की खांसी में भी इसका एक जुज़ ज़रूर शामिल होता है।
अगर नज़ला बह रहा होता है, पानी जैसा बह रहा होता है, पतला बह रहा होता है तो इसका लेस उस पानी को गाढ़ा करके और इखराज के काबिल बना देता है और सुकून देता है। जो खराश ये उस पतले पानी की वजह से हो रही थी उसको दूर करता है, तस्कीन देता है और खांसी या ज़ुकाम ठीक हो जाता है। और अगर नज़ला गाढ़ा है, बलगम गलीज़ है जो कि चिपका हुआ है, निकल नहीं रहा है, तो इसकी जो लेस है वो उसको वहाँ से फिसला करके निकालने में मदद देती है। इसलिए इसकी जो लेस है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और एक ख़ास किस्म का लेस है जो ख़ास तरीके से इस तरह के जो बलगम है, चाहे माई हो या गलीज़ हो, उस पर काम करता है। इसी तरह से खांसी में जो खुशूनत हो जाती है, जो खुश्की हो जाती है सीने के अंदर, खुश्क खांसी जब चलती है तो जिसमें कि किसी हद तक जलन भी, खांसने के बाद जलन महसूस होती है और एक स्पाज्म टाइप होता है, वहाँ पर भी barg Gauzaban अकेले का शर, शरबत या जोशादा बहुत अच्छा काम करता है, जिस सीने की खुश्की को दूर करता है। और सौदा भी खुश्की को ये इस तरह से दूर करता है, चूँकि इसका मिजाज गर्म व तर है, सौदा का मिजाज सर्द व खुश्क है, तो इसकी जो गर्मी है उसकी सर्दी को दूर करती है और खुश्की इसकी तरी को दूर करती है। गर्मी धीरे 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 उसको ढीला करती है और खुश्की वो तरी इसकी उसको पिघला करके, फिसला करके उसको निकालती है। तो ये इस तरह से बेहतरीन मुक़व्वी दिमाग, जब माली खुलिया टाइप कंडीशंस हो जाती हैं दिमागी, तो Gauzaban का इस्तेमाल बहुत मुफीद साबित होता है। बहरहाल इसको कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है और इतना अश्योर किया जा सकता है कि barg Gauzaban रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए ख़ास तौर से एक बेहतरीन मेडिसिन है, बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। वैसे तो ये तन्हा तौर पे भी, मुफरद तौर पे भी काम करता है, लेकिन अगर दूसरी दवाओं के साथ इसको मिला करके जोशादा या शरबत बना करके इस्तेमाल किया जाए तो और भी ज़्यादा मुफीद और इफ़ेक्टिव हो जाता है। गुल बनफशा तीन ग्राम, barg Gauzaban तीन ग्राम, ज़ूफ़ा तीन ग्राम, असल सूस मुकशर छिली हुई मुलेठी तीन ग्राम और उन्नाब अगर सर्दी के दिन है तो पाँच दाना, गर्मी के दिन है तो सात दाना मिला करके ये एक खुराक है। इन सबको कूट करके और दो तीन गिलास पानी में भिगो करके रात भर से सुबह तक या सुबह से रात भर रखने के बाद इसको उबाल कर जोशांदा बनाकर, नॉन डायबिटिक अगर है तो थोड़ी सी शक्कर मिला करके और पिलाया जाए तो तकरीबन हर किस्म के Khansi zukam या नज़ले में बेहतरीन रिजल्ट देता है। और जो नज़ले ज़ुकाम की वजह से जो बुखार और हरारत रहती है उसको भी दूर कर देता है। ये ये इस तरह से एक खुराक होती है, पाँच सात दिन देना काफ़ी होता है। लेकिन अगर इसका हम शरबत बना करके रख लें और इसको हम सबको सौ सौ ग्राम ले लें और आप थोड़ा सा ज़्यादा ले लें 125 ग्राम ले लें तो डेढ़ किलो शक्कर उसके साथ मिलाकर इतना अमाउंट का एक पहले जोशांदा बनाया उबाल करके डिकॉक्शन, और उसके बाद उस जोशांदे में शक्कर डेढ़ किलो शक्कर डाल करके इसको शरबत के क़वाम पर ले आएँ और अपने पास रखें तो Khansi zukam नज़ला बुखार, ये जो कंडीशंस होती हैं आमतौर से ख़ास वो जो मौसम बदलता है तब तो बहुत ही मुफीद साबित होता है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत ही आसान भी है और मुफीद भी है, इफ़ेक्टिव है। तो डियर यूनानी फिजिशियंस, ये शरबत तो बनाएं आप और अपने मतलब में इस्तेमाल करें। अल्लाह हाफिज़।